DSSSB PRT की वैकेंसीज के लिए आज मैं मनोविज्ञान की ये सीरीज शुरू करने वाला हूँ और आज की इस पहली क्लास के अंदर मनोविज्ञान की उत्पत्ति कैसे हुई, आपने ये टॉपिक बहुत बार जो है देखा होगा, पढ़ा होगा, लेकिन आप भूल जाते हो। आज इस तरीके से एक पूरी स्टोरी की तरह आपको बताऊंगा, समझाऊंगा कि आपके माइंड में प्रिंट हो जाएगा। मनोविज्ञान का जन्म और इसमें अनेक मनोवैज्ञानिकों की भूमिका, यानी कि how the psychology started and who are the ones who played a major role in its development. Paper में धूम मचा दोगे तैयारी के साथ। DSSSB के लिए ज़बरदस्त कंटेंट है। ये पहला चैप्टर है DSSSB PRT TGT PGT। दोस्त, आप लोग मनोविज्ञान के उत्पत्ति को समझ गए तो आप अलग अलग जो मनोवैज्ञानिक जो आएंगे पिक्चर में, धीरे धीरे जो अलग अलग मनोवैज्ञानिक आएंगे, आज आप समझ जाओगे कि कौन सा मनोवैज्ञानिक किस तरीके की सोच वाला है, वो कौन से टाइम फ्रेम में आया। तो बहुत ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है। अगर आपके दिल के अंदर एग्ज़ाम के अंदर पहले ही चांस में नौकरी लेने की भूख है तो इस वीडियो को देखना। इस पूरी वीडियो में मनोविज्ञान की उस तलों तक हम जाएंगे जहां से क्वेश्चन पेपर में एग्जामिनर आपके लिए पेपर सेट करता है। तो चलिए दोस्तों, क्लास को शुरू करते हैं। लाइक का बटन दबाते जाएं, नए स्टूडेंट हमारी फैमिली का हिस्सा बनते जाएं। देखिए, मनोविज्ञान की उत्पत्ति के बारे में बात करते हैं सबसे पहले। देखो, अगर आपसे पूछे मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई, तो चौथी सदी के आसपास, चौथी सदी में मनोविज्ञान की उत्पत्ति हुई। इसका जनक किसे माना जाता है? देखिए, मनोविज्ञान का जनक अरस्तु माना जाता है, लेकिन प्राचीन मनोविज्ञान का जनक मानोगे, यानी कि मनोविज्ञान को सबसे पहले अस्तित्व में लाने वाला है अरस्तु। लेकिन यहां पर एक घोटाला है ये कि एक मनोवैज्ञानिक है कोलसेनिक। कोलसेनिक ये मानता था कि मनोविज्ञान का वास्तविक जनक प्लेटो है, लेकिन बाकी सब मानते थे अरस्तु है। ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था क्योंकि जो मनोविज्ञान है उसके अंदर आत्मा की बात की अरस्तु ने, लेकिन अरस्तु ने वो बात सीखी थी अपने टीचर से, किससे? प्लेटो से। तो इसलिए कोलसेनिक के अनुसार, कई बार क्वेश्चन आता है कि कोलसेनिक के अनुसार who is the father of psychology, then you will say Plato. But if will but if the question is who is the founder of psychology, then answer होगा अरस्तु। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो, चौथी शताब्दी में आगे बढ़े तो एबिंगहॉस ने पहले ईस्वी पांचवी सदी में, यानी कि पहली पांचवी सदी में पैदा हुए दार्शनिक सुकरात ने कहा कि मनुष्य को मनुष्य का ही अध्ययन करना चाहिए। यानी कि यहां पर एक चीज देखिए कि एबिंगहॉस जो मनोवैज्ञानिक थे उन्होंने बताया कि मनोविज्ञान की जड़ें इसलिए पड़ी क्योंकि पांचवी सदी में पैदा हुए एक मनोवैज्ञानिक सुकरात ने कहा कि मनुष्य को मनुष्य का ही अध्ययन करना चाहिए।
तो सुकरात के स्टूडेंट हुए प्लेटो। प्लेटो ने फिर चौथी सदी पूर्व में अपने विचार देते हुए कहा कि ईश्वर, प्रकृति, मनुष्य आपस में इस प्रकार से बंधे हुए हैं कि उन्हें अलग नहीं किया जा सकता। फिर प्लेटो के शिष्य अरस्तु थे जिन्होंने प्राचीन मनोविज्ञान की आधारशिला रखी। प्लेटो ने अपनी एक बुक थी रिपब्लिक, इसके बारे में भी क्वेश्चन आते हैं कि क्या था इसके अंदर। रिपब्लिक बुक के अंदर प्लेटो ने लिखा कि मनुष्य में आत्मा पाई जाती है और आत्मा की भाव से किसी परम सत्ता को ईश्वर मानता है, यानी कि यहां पर एक वर्ड निकल कर आया आत्मा। अगर आपसे पूछें कि सबसे पहले आत्मा शब्द कहां से निकला, तो प्लेटो की अपनी बुक रिपब्लिक में से निकला। अब प्लेटो के शिष्य थे अरस्तु, यहां पर जन्म हुआ मनोविज्ञान का। जन्म कहां पर हुआ? अरस्तु के टाइम पर। अरस्तु के टाइम पर फिलॉसफी में आत्मा के अध्ययन की शुरुआत की गई। अरस्तु ने आत्मा के अध्ययन की शुरुआत क्यों की? क्योंकि उनके गुरु प्लेटो ने आत्मा की बात की थी अपनी बुक रिपब्लिक में, तो उन्होंने फिलॉसफी के अंदर आत्मा का अध्ययन करना शुरू कर दिया और ये आत्मा का अध्ययन ही आगे चलकर आधुनिक मनोविज्ञान बना। इसीलिए अरस्तु को मनोविज्ञान का जनक कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर देखो तीन करेक्टर आ चुके हैं। सबसे पहले कौन से करेक्टर आए? सुकरात। सुकरात ने थोड़ी बहुत बात की फिलोसफी में। सुकरात के बाद उनके शिष्य थे प्लेटो, वो भी अच्छे फिलोसफर थे। उन्होंने अपनी एक बुक लिखी रिपब्लिक, उसके अंदर आत्मा शब्द का प्रयोग किया। अब इस आत्मा शब्द को लेकर जो प्लूटो के जो शिष्य थे अरस्तु, उसने शुरुआत कर दी स्टडी करने की आत्मा की, और आगे चलकर आत्मा की स्टडी ही पहला ऐसा टॉपिक बना जो कि आधुनिक मनोविज्ञान की आधारशिला बना। इसीलिए अरस्तु को मनोविज्ञान का आप जनक कहते हो। लेकिन सिर्फ कोलसेनिक एकमात्र ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने मनोविज्ञान का वास्तविक जनक प्लेटो को माना है। क्यों? क्योंकि आधु-, जो मनोविज्ञान की शुरुआत हुई वो आत्मा के विज्ञान से हुई, आत्मा का विज्ञान। और ये आत्मा वर्ड रिपब्लिक बुक से आया था, तो कोलसेनिक इसलिए मानते थे। अब इसकी शुरुआत कैसे हुई और आगे कैसे बढ़े, अब इंटरेस्ट आना शुरू होगा। छोड़ के मत जाइए क्योंकि अब असली इंटरेस्ट आना शुरू होगा। देखो साइकोलॉजी की शुरुआत कैसे हुई। अब देखो साइकोलॉजी की शुरुआत हुई, उसको कहा गया आत्मा का अध्ययन। और ये किसने शुरू किया? ये शुरू किया अरस्तु ने। ठीक है, 2000 साल तक मनोविज्ञान के थ्रू अरस्तु के किए गए अध्ययन को ही लोग पढ़ते आए। 2000 साल तक आत्मा का ही अध्ययन किया गया। पहली बार सोलहवीं सदी में, देखो कितने टाइम के बाद, सोलहवीं सदी में 1590 ईस्वी में यूनानी दार्शनिक थे रुडोल्फ गोलकोए, इनका नाम आपने सुना होगा। इन्होंने साइकोलॉजिया नामक एक बुक लिखी जिसमें उन्होंने आत्मा के अध्ययन के लिए साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया। इसीलिए फिलोसफी से ये जो दो आत्मा का अध्ययन अलग हुआ, इसको नाम दे दिया गया साइकोलॉजी। अब तक क्या हो रहा था? अब तक फिलोसफी के अंदर आत्मा का अध्ययन किया जा रहा था एक अलग स्ट्रीम में। अब उस स्ट्रीम को नाम दिया साइकोलॉजी। किसने? रुडोल्फ गोलकोए ने। कब नाम दिया? उन्होंने एक बुक लिखी थी साइकोलॉजिया, ठीक है, जिन्होंने आत्मा के अध्ययन के लिए साइकोलॉजी शब्द का यूज किया। तब से लेकर अब तक मनोविज्ञान के अंग्रेजी शब्द में जो साइकोलॉजी है उसका प्रयोग किया जाता है इस सब्जेक्ट के लिए। और ये जो साइकोलॉजी है इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई? ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है, ये साइकी प्लस लोगोस से मिलकर बना है और ये ग्रीक भाषा का शब्द है, ठीक है। तो अब आप जो है आत्मा के अध्ययन तक हैं ही अभी 2000 साल तक आत्मा का अध्ययन चलता रहा। फिर हम पहुंचे यूनानी दार्शनिक दकार्टे के टाइम में। इन्होंने भी क्या कोशिश की? इन्होंने ये कोशिश किया कि ये जो आत्मा है इसको फिजिक्स के अंदर भी डाल दिया जाए। अब देखो यहां तक जो थी फिलोसफी के अंदर ही ये चीज चल रही थी, है ना। अभी फिलोसफी के अंदर ही ये आत्मा का अध्ययन चल रहा था, अभी साइकोलॉजी अलग नहीं हुआ है। लेकिन यहां पर डकार्टे ने क्या कोशिश की कि इस आत्मा के अध्ययन को हम भौतिक शास्त्र में भी जोड़ दें, यानी कि फिजिक्स के अंदर भी जोड़ दें। लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। कुछ लोग, कुछ मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने बोला कि पागल तो नहीं हो गई हो, जैसे होब्स हो गए, लॉक हो गए, कांट हो गए। ये वो दार्शनिक थे जिन्होंने कहा कि आत्मा का अध्ययन जो है इसके अंदर, फिजिक्स के अंदर पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कई सवाल पैदा हो गए थे कि आत्मा क्या है, कैसी है, कहाँ है, और इन सवालों के जवाब नहीं दे पा रहा था डकार्टे। तो आत्मा को आप, आत्मा का जो ये अध्ययन था इसको फिजिक्स के अंदर नहीं लेकर जा सकते थे। अभी आपने एक चीज नोट की होगी, अगर आप डीपली चल रहे हैं, कि प्रमुख दार्शनिक आगे चल के ये होब्स, लॉक, कांट ये मनोवैज्ञानिक में भी कन्वर्ट होंगे। क्यों? क्योंकि अभी तो दर्शन शास्त्र के अंदर, फिलोसफी के अंदर ही है साइकोलॉजी। फिर हम पहुंचे सत्रहवीं सदी में। अब मनोविज्ञान इतने सालों से, 2000 साल से ज्यादा तक आत्मा के अध्ययन को लेकर चल रहा था। लेकिन इटली के अंदर एक दार्शनिक थे पैम्पानोजी, उन्होंने कहा कि आत्मा का अध्ययन नहीं, मन और मस्तिष्क का विज्ञान बताया। और पैम्पानोजी के विचारों के समर्थक कौन थे? वही लोग जो डकार्टे को मना कर रहे थे कि आप जो है आत्मा के अध्ययन को जो है फिजिक्स के अंदर नहीं जोड़ सकते। वही मनोवैज्ञानिक बोले कि साइकोलॉजी जो है ठीक है, आत्मा के अध्ययन को छोड़ो और मन और मस्तिष्क का अध्ययन शुरू करो। ठीक है, लेकिन 19वीं सदी आते आते, लेकिन 200 सालों के अंदर ये मानना भी धीरे धीरे कम हो गया, ये समाप्त होने लगा। क्यों? क्योंकि इनके खिलाफ भी, ये जो इसके समर्थक थे, इनके खिलाफ भी जो है और जो दूसरे मनोवैज्ञानिक है वो खड़े हो गए थे। और इनके जो क्वेश्चन थे आत्मा वालों के लिए कि आत्मा कहाँ है, कैसी है, दिखाई नहीं देती, ऐसे ही इनके खिलाफ वाले लोग भी इनसे पूछने लगे कि मस्तिष्क क्या है, मन क्या है, कितने मन होते हैं, कौन से मन का अध्ययन करे, कौन से मन का अध्ययन ना करे। और इनके जो ये क्वेश्चन उठे दूसरे लोगों के, इनका जवाब ये नहीं दे पाए, तो इनके मनोविज्ञान की जो ये कंटेंट था ये फेल हो गया। अब फिर हम 18वीं शताब्दी में पहुंचे। देखा यहाँ पर 17वीं शताब्दी में मन बताया, 19वीं शताब्दी तक आते आते 200 सालों में आते आते ये विचार भी अमान्य हो गया। अठारह सौ बावन ईस्वी में एक घटना से प्रभावित होकर अमेरिकी विद्वान विलियम जेम्स ने 18 साल तक मेहनत की और ये कोशिश की कि देखो अभी दर्शन शास्त्र के अंदर आप कभी मन के विज्ञान को पढ़ते हो, कभी आत्मा के विज्ञान को पढ़ते हो, कभी इसको फिजिक्स के अंदर जोड़ने की बात करते हो, इसको अलग से क्यों ना एक सब्जेक्ट बना दिया जाए। और मैं तो इस प्योर इस सब्जेक्ट के ऊपर 18 साल से काम कर रहा हूं, तो क्या ऐसा हो नहीं सकता कि एक अलग जो है इसे सब्जेक्ट बना दिया जाए। तो 1870 में विलियम जेम्स के 18 साल की मेहनत को देखते हुए साइकोलॉजी को एक स्वतंत्र विषय बना दिया गया और जो आज का मनोविज्ञान कहलाया। अब एक चीज आपने नोटिस की कि ये जो शब्द था मनोविज्ञान, ये पहले ही आ चुका था। कब आ चुका था? ये आ चुका था 1590 में, जब साइकोलॉजिया नामक बुक लिखी थी। उनकी बुक से जो है इंस्पायर होकर जब 1870 में एक अलग सब्जेक्ट बना, तब इसका नाम मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी हो गया। और ये किसकी वजह से हुआ? 18 साल की मेहनत की वजह से जो विलियम जेम्स ने करी थी। इसीलिए जो आधुनिक मनोविज्ञान है उसका जनक माना जाता है विलियम जेम्स को। इसीलिए जो विलियम जेम्स है उनको आधुनिक मनोविज्ञान का जनक मानते हैं। अब प्राचीन मनोविज्ञान का जनक कौन? अरस्तु, जो फिलोसफी के अंदर एक कुछ अलग सी चीज लेके आया, आत्मा। अब वो आत्मा का अध्ययन आगे चल के मन का अध्ययन में कन्वर्ट हुआ, फिर ये एक अलग ही लेवल पर पहुंच गई स्टडी और ये एक अलग ही सब्जेक्ट बन गया। अठारह सौ बावन में आते आते 2000 साल, ढाई हजार साल लग गए इस चीज को अलग बनने में। और ये कब पॉसिबल हो पाया? जब एक विलियम जेम्स 1870 में 18 साल तक इन्होंने क्या किया, मेहनत की और साइकोलॉजी का जो आज का स्ट्रीम है वो अस्तित्व में आया। अब अस्तित्व में आ चुकी है साइकोलॉजी। अब दार्शनिकों की जगह मनोवैज्ञानिक शब्द यूज होंगे, आगे देखना। अब विलियम जेम्स ने 1870 में यह विचार दिया। अब उनसे भी पूछे गए सेम बात कि साइकोलॉजी क्या है, तो उन्होंने कहा कि अवेयरनेस, यानी कि कोई आदमी जितना अवेयर रहता है उसका स्टडी करना। यानी कि आपने देखा होगा आप कभी-कभी गुस्सा हो जाते हो, क्यों एकदम से गुस्सा हो जाता है? आपकी अवेयरनेस, चेतना कम हो जाती है। तो चेतना ही जीवन चलाती है, यानी कि जो आपकी अवेयरनेस है वही आपके जीवन को चलाती है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, बेहोश जी रहे हैं सब, इसका मतलब अचेतन मन में जी रहे हैं सब। इनके इस विचार के आधार पर चेतना का विज्ञान बन गया साइकोलॉजी। 18 साल तक बंदे ने स्टडी की तो चेतना का विज्ञान बना। एक चीज तो करने में सफल हो गए कि मनोविज्ञान को एक अलग विज्ञान बना दिया। इस विचार का समर्थन भी किया किसने? विलियम वुंट ने, जेम्स सली ने, टिचनर ने, जेडविक ने। ये सब संरचनावादी थे। ये जितने भी संरचनावादी थे दोस्त, इन सबने चेतना को ही यानी अवेयरनेस को ही जो है जोर दिया। अब भाई 18 साल की मेहनत थी, इतने मनोवैज्ञानिक इनके समर्थन में आ गए थे, तो विलियम जेम्स चेतना का ही अध्ययन करते रहे। और फिर जो संरचनावादी थे वो भी विलियम जेम्स से सहमत थे कहीं ना कहीं, तो उन्होंने मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला यानी कि सबसे पहला एक्सपेरिमेंट करने की जगह मनोविज्ञान की, वो विलियम वुंट ने खोली लिपजिंग यूनिवर्सिटी में। आजकल उसका नाम कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी हो गया है, इसीलिए उनको प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। अब दो जनक हो चुके हैं, प्राचीन मनोविज्ञान के जनक अरस्तु हो चुके हैं, आधुनिक मनोविज्ञान के जनक विलियम जेम्स हो चुके हैं, और प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक यानी कि एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी के जनक कौन हो कौन हो गए हैं अब? विलियम वुंट। अब आपसे पूछे विलियम वुंट किसके सपोर्टर थे, तो वो विलियम वुंट थे विलियम उसके विलियम जेम्स के सपोर्टर, ठीक है। और ये संरचनावादी थे और इन्होंने सबसे पहले प्रयोगशाला खोली, इसीलिए एक्सपेरिमेंट करने वाले ये हुए, तो ये सबसे पहले अपने आप को इन्होंने एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का फादर कहा। अब आगे क्या हुआ, आगे का विकास और भी इंपॉर्टेंट है। अभी तो इंटरवल तक पहुंचे हैं, शुरुआत इंटरेस्टिंग थी, ये वाला पार्ट इंटरेस्टिंग था। अब बीच वाले पार्ट से थोड़ा आगे बढ़ते हैं कि आगे क्या हुआ। 19वीं सदी अब तक की बात हमें करनी है। अब देखो, चेतना का विज्ञान का मतलब कि अवेयरनेस, ये ये भी कम समय तक चला। 19वीं सदी तक आते आते ये मात्र 30 वर्षों तक समाप्त हो गया। यानी कि आपने क्या देखा था यहां पर, यहां पर बेचारे जो जो शुरुआत में जो आत्मा का विज्ञान था वो कितने साल चला, ढाई हजार साल, ढाई हजार साल आत्मा के विज्ञान को पढ़ते रहे। उसके बाद क्या चला, मन का विज्ञान, दो सौ ढाई सौ साल। उसके बाद तीसरा क्या आया, चेतना का विज्ञान, वो कितने साल चला, मात्र तीस साल।
ऐसा क्या हो गया कि ये सिर्फ 30 साल ही चला? एक ऐसा आदमी जिसने 18 साल मेहनत की और चेतना के विज्ञान के दम पर साइकोलॉजी को एक अलग विषय के रूप में खड़ा कर दिया, उसके समर्थक संरचनावादी भी थे। तो ऐसा हुआ क्या? ऐसा करने के अंदर दो कारण थे, दो लोग इनके पीछे पड़ गए थे। वो दो कौन, वो दो कौन थे? एक तो थे विलियम मैकडूगल इंग्लैंड के 1900 ईस्वी में, और एक सिगमंड फ्राइड थे वियना के 1900 ईस्वी में। ये दो मनोवैज्ञानिक ऐसे थे जिन्होंने इनकी नींद हराम कर दी। कैसे? मैकडूगल ने उन्नीस सौ ईस्वी, उन्नीस सौ ईस्वी में अपनी एक बुक लिखी। इन्होंने देखिए कितना अच्छा तगड़ा काम किया, एक बुक लिखी द आउटलाइन साइकोलॉजी, और उसमें लिखा कि चेतना एक बुरा शब्द है, मनोविज्ञान का अर्थ चेतना के रूप में लगाना दुर्भाग्यपूर्ण है, यानी कि मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान नहीं है। क्यों? क्योंकि आदमी हमेशा होश में नहीं रहता। अपनी जिंदगी में आज तक आदमी ने जितने काम किए हैं वो बेहोशी में किए हैं। अवेयर होकर तो आप कुछ कुछ काम करते हो। समझ में आई मेरी बात? इसलिए सारे काम आपके जैसा आप चाहते हो वैसा नहीं होते। ऐसे ही 19वीं सदी में सिगमंड फ्रायड ने मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया। ये भी अपने मनोविज्ञान में अलग जड़े जमा रहे थे। दूसरे चैप्टर में क्या होगा, दूसरे चैप्टर से हम अलग-अलग जो संप्रदाय थे उनको डीपली करेंगे, तो टेंशन मत लो, इन सब के बारे में बताऊंगा आप। अभी पहले स्टोरी पे ध्यान दो। 1900 ईस्वी में सिगमंड फ्रायड ने मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया और उसने कहा कि जिस चेतना की तुम बात करते हो वो तो सिर्फ एक बर्फ का टुकड़ा है जो आइसबर्ग के रूप में समुद्र में ऊपर दिखता है। अचेतन मन तो 90% है जो नीचे दबा हुआ है। तो इसलिए जो तुम मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कहते हो वो बकवास है, बहुत कम भाग नजर आता है। इसी प्रकार जो चेतना है वो 10% है और अचेतन 90%। याद रखना, चेतन 10%, अचेतन 90%। तो क्या हुआ? तो ये हुआ कि 30 साल के अंदर जो विचारधारा थी चेतना का विज्ञान वो भी समाप्त हो गया। अब 19वीं सदी आ गई थी, तो एक मनोविज्ञान का नया अर्थ चाहिए था जिससे सभी मनोवैज्ञानिक शांत रहें और जो ठीक भी हो। फिर अस्तित्व में आए एक और बहुत तगड़े मनोवैज्ञानिक 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में। 19वीं शताब्दी में तो कुछ ऐसा चल नहीं रहा था, रिवोल्ट सा हो रहा था। जो मैकडूगल थे और जो सिगमंड फ्रायड थे उन्होंने नींव हिला दी थी संरचनावाद की और विलियम जेम्स की। तो चेतना के विज्ञान के बाद अब और कुछ ऐसा थॉट चाहिए था जो सबको सेटिस्फाई करे। तो 20वीं शताब्दी में आए जेबी वॉटसन, उन्होंने व्यवहारवाद या सकारात्मक विज्ञान कहा। अब देखिए, अमेरिकी विद्वान थे ये, अमेरिकी विद्वान जेबी वॉटसन के द्वारा दिया गया, जिन्होंने मनोविज्ञान का अर्थ व्यवहार का सकारात्मक विज्ञान कहा। व्यवहार का अध्ययन जेबी वॉटसन के इस 20वीं शताब्दी के अंदर जो मनोविज्ञान की ये परिभाषा दी गई, इससे सभी सहमत हो। इनका कहना क्या था? इनका कहना ये था कि क्यों, क्या, कैसे, कोई आदमी कैसे व्यवहार करता है, क्यों व्यवहार करता है और उसका फोरकास्ट करना और उसे ठीक भी कैसे किया जा सकता है, इसकी भविष्यवाणी करना, ये सब तभी हो सकता है जब आप उसके व्यवहार को देखें एक्सट्रोस्पेक्शन करके। और इस मनोविज्ञान की परिभाषा का जो अध्ययन इन्होंने किया था जेबी वॉटसन ने, उसका समर्थन उस टाइम के सभी मनोवैज्ञानिकों ने किया। मैकडूगल ने भी किया जो संरचनावाद को बुरा कह रहे थे, स्किनर ने भी किया, कोल सेनिक ने भी किया, क्रो एंड क्रो ने भी किया, हल ने भी कहा, मर्फी, बोरिंग, मन, इन सभी मनोवैज्ञानिकों ने जेबी वाटसन की बात को माना और ये अभी तक चलती आ रही है। वुडवर्थ एक और मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने भी इसका समर्थन किया। उन्होंने कहा कि मनोविज्ञान ने सबसे पहले अपनी आत्मा, फिर मन और फिर चेतना का त्याग किया और फिलहाल ये व्यवहार के स्वरूप में अपनाई जाती है। यानी कि इस टाइम पर आते आते सभी मनोवैज्ञानिक इस बात पर सहमत हो गए कि हम साइकोलॉजी के अंदर बिहेवियर की स्टडी करेंगे। तो ये पूरी स्टोरी थी। अब क्लाइमैक्स की तरफ आते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो ये कि मनोविज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण बातें जो मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए, वर्तमान में मनोविज्ञान के में चेतन अचेतन का किया जाता है, या देखो पहले क्या था, चेतना का था सिर्फ, लेकिन अब चेतन और अचेतन मन की स्टडी की जाती है, क्योंकि मनोविश्लेषणवाद को अभी भी माना जाता है। सिगमंड फ्रायड के कार्यों को मनोविज्ञान के क्षेत्र में स्थापित करने का श्रेय फ्रायड की पुत्री अन्ना फ्रायड और उनके शिष्य जुंग को जाता है। सिगमंड फ्रायड का बहुत विरोध हुआ था। सिगमंड फ्रायड एक ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने इतना काम किया, लेकिन उनकी बातों को उनकी सोसाइटी ने माना नहीं। बहुत क्रांतिकारी मनोवैज्ञानिक थे ये। लेकिन उनकी पुत्री थी अन्ना फ्रायड और उनके जो शिष्य थे जुंग, उन्होंने बहुत सिगमंड फ्रायड के काम को दुनिया के सामने वो लेकर आए। और जेबी वॉटसन को व्यवहारवाद का जनक माना जाता है। और याद रखना, बीसवीं सदी का चमकता सितारा किसे कहते हैं? बीसवीं सदी का चमकता सितारा मनोविज्ञान की संज्ञा, ये निकनेम किसको दिया जाता है? जेबी वाटसन को। क्यों? क्योंकि जो कंटेंट था, जो विषय वस्तु थी मनोविज्ञान की, वो बदलती आ रही थी, फिक्स नहीं हो रही थी। लेकिन जेबी वॉटसन ने एक ऐसा जो है थॉट दिया जिससे मनोविज्ञान के विषय वस्तु फिक्स हो गई। और एक और जो क्वेश्चन आता है कि किसने कहा था कि तुम मुझे बालक दे दो, मैं उससे शिक्षक, इंजीनियर, डॉक्टर, चोर, डाकू कुछ भी बना सकता हूँ, तो आंसर आएगा वॉटसन। ऐसा वॉटसन ने ही कहा था। ठीक है दोस्तों, अब एक और चीज़ नोट डाउन कर लीजिए कि मनोविज्ञान की प्रमुख शाखाएं कौन सी है। देखिए, मनोविज्ञान की सामान्य मनोविज्ञान, असामान्य मनोविज्ञान, बाल मनोविज्ञान, किशोर मनोविज्ञान, प्रौढ़ मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, निदानात्मक या उपचारात्मक मनोविज्ञान, परामनोविज्ञान, पशु मनोविज्ञान, तुलनात्मक मनोविज्ञान, समाज मनोविज्ञान, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान, औद्योगिक मनोविज्ञान और बाल मनोविज्ञान। ये कुछ ऐसी प्रमुख शाखाएं हैं जो मनोविज्ञान की हैं। तो आज की इस पूरी स्टोरी में हमने देखा कि कैसे चौथी सदी से लेकर, चौथी ईस्वी पूर्व से लेकर, चौथी सदी से लेकर अब तक बीसवीं सदी तक मनोविज्ञान ने अपनी यात्रा कैसी की, मनोविज्ञान का जन्म कैसे हुआ और उसके अनेक, उसके अंदर अनेक मनोवैज्ञानिकों की भूमिका क्या थी। अब जो अगले चैप्टर आएंगे उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा ये जो अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों के ये जो संप्रदाय थे इनका रोल क्या था। एक वीडियो में एक संप्रदाय को डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। अब मैं जब ctet वालों के टाइम पे चिल्लाता था कि PSYCHOLOGY में कोई टक्कर नहीं है, कोई मानता नहीं था, मैं अपनी बड़ाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जितना मतलब अंडररेटेड हमारा चैनल है, जितना अंडररेटेड मैं रहा हूँ यूट्यूब पर, उतना कोई टीचर नहीं रहा है। लेकिन आप लोग अभी समझेंगे कि what real PSYCHOLOGY is, है ना, क्योंकि आगे जब मनोविज्ञान के वो टॉपिक जो ctet में आते हैं मैं इनको कवर करूँगा, इसके अंदर ही आएंगे वो, तो आप खुद ही डिफरेंस फील करेंगे कि who is the king. Next video में मिलता हूँ। आग की तरह इस वीडियो को फैला दो ईमानदारी से, अगर आपको लगा हो कि ऐसा कंटेंट पॉसिबल नहीं है यूट्यूब पर मिलना, पेड तो क्या वैसे भी नहीं मिलेगा भाई, और बिल्कुल सारी चीज़ें फ्री है। ये पूरी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी। हमारा टेलीग्राम ग्रुप का मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ, आप सर्च कर लेना B T S D triple S B, Telegram description में लिंक भी मिल जाएगा। ये ऊपर नाम आप देख रहे हो ना टेलीग्राम में, इसको आप सर्च कर लेना, सर्च बॉक्स में मिल जाएगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ आप लोगों से, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है। अब आग की तरह फैला दो यार, मैं जानना चाहता हूँ कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। बेकार लगी हो कोई बात नहीं, लेकिन बताना ज़रूर, अच्छी लगी हो तब भी, बेखाम का मस्का भी मत मारना, ईमानदारी से बताना। बाय।